Hey everyone, once again welcome to WsCube Tech, myself Gaurav. और आज के इस वीडियो के जरिए हम बात करेंगे Loss Function के बारे में। तो देखिए Loss Function होता क्या है यहाँ पर और ये क्यों निकाला जाता है यहाँ पर, यस ये क्यों यहाँ पर लाया गया है यहाँ पर, इसके बारे में जरा जानते हैं। देखिए जब भी आप कोई Deep Learning Neural Network का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर जब आपने Machine Learning पढ़ी होगी तो Machine Learning के अंदर जब भी आप कोई एल्गोरिथम का इस्तेमाल करते हैं वो एल्गोरिथम कितना स्कोर करती है, स्कोर का मतलब कितना एक्यूरेसी के साथ आंसर देती है, तो वो तो होता है हमारे पास एक्यूरेसी स्कोर, मतलब कितना अच्छा रिजल्ट देती है, that is accuracy score. इसके साथ साथ हमारी जो एल्गोरिथम है वो कितने गलत प्रेडिक्शन करती है या फिर कितना गलत आंसर देती है, इस चीज को मेजर करने के लिए हम यहाँ पे यूज करते हैं Loss Function का। तो बेसिक Loss Function का मतलब ये होता है कि हमारे पास जो हमारा आंसर आ रहा है, चाहे वो Machine Learning के कंसेप्ट में हो चाहे वो Deep Learning के कॉन्सेप्ट में हो, जो भी हम जो यहाँ पर इनपुट दे रहे हैं उस इनपुट के बेसिस पे जो हमारा आउटपुट निकल के आ रहा है वो हमारे ओरिजिनल आउटपुट से कितना डिफरेंस आ रहा है यहाँ पर, जो आंसर निकल के आता है that is a call of loss. और उस चीज को निकालने के लिए हम जिस फंक्शन का इस्तेमाल करते हैं that is a loss function.
यदि आपको भी Python, Machine Learning, Data Science and data analysis जैसे फील्ड में अपने आप को ग्रो करना है तो इसके लिए WsCube Tech के online एंड ऑफलाइन बने बैच के अंदर ज्वाइन करके आप अपने स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं।
जैसे Loss Function की बात करें तो Loss Function का मतलब क्या हुआ यहाँ पर, तो Loss Function का बेसिक मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो भी हमारा ओरिजिनल डेटा है यहाँ पर, उसमें से जो हमारा प्रेडिक्टेड डेटा है, यस जो हमारा प्रेडिक्टेड डेटा है, इसको हम यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर दें तो ये जो हमें रिजल्ट मिलता है गाइस यहाँ पर, yes that is call of loss. और इसको हम जब फंक्शंस के थ्रू यहाँ पर निकालते हैं यहाँ पर, तो that is call of loss function. अब गाइस यहाँ पर Loss Function की जरूरत क्यों पड़ती है, तो देखिए जब भी आप Machine Learning के अंदर काम कर रहे हैं तो वहां पे आप इस्तेमाल करते हैं एल्गोरिथम का। उस एल्गोरिथम के अंदर आपके पास एल्गोरिथम के क्या होते हैं, कुछ पैरामीटर्स होते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे आप सिंपल लीनियर रिग्रेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो सिंपल लीनियर रिग्रेशन के अंदर आपकी जो इक्वेशन होती है वो होती है y is equal to m x plus c. तो यहाँ पे जो मॉडल के पैरामीटर्स होते हैं वो क्या होता है, m और c होते हैं। इसी तरह से जब आप Deep Learning में काम कर रहे होते हैं तो Deep Learning के अंदर होता है आपका Neural Network, और इस Neural Network के अंदर जब आप यहाँ पर एल्गोरिथम की बात करें, इस Neural Network की एल्गोरिथम की बात करते हैं या इस Neural Network की इक्वेशन की बात करते हैं, तो वो क्या होता है यहाँ पर y hat equals to, तो वो इक्वेशन होती है w one x one plus यहाँ पे w two x two plus and so on करते हुए आपके पास बायस बी, राइट, ये इक्वेशन होती है। इसके अंदर आपके पास यहाँ पर डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और बायस, ये आपके पास क्या होता है, इसके पैरामीटर्स होते हैं। इन पैरामीटर्स की हमें क्या चाहिए, वैल्यू चाहिए। अब वैल्यू कौन सी वाली चाहिए यहाँ पर, जिसके ऊपर हमारे जो लॉसेज है वो मिनिमाइज आ सके। तो बेसिकली हम क्या करते हैं कि हमारे पास Machine Learning के अंदर जो हमारे पैरामीटर्स होते हैं और Deep Learning के अंदर जो हम Neural Network इस्तेमाल कर रहे होते हैं, उन Neural Network के जो पैरामीटर्स होते हैं उन पैरामीटर्स को निकालने के लिए, मतलब वो आपके पास यहाँ पर parameter best parameters find out करने के लिए हम क्या करते हैं, Loss Function का इस्तेमाल करते हैं। मतलब आपके पास जितना कम लॉस होगा यहाँ पर उतने ही बेस्ट पैरामीटर्स हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो बेसिकली Loss Function का इस्तेमाल किस चीज के लिए किया जाता है? Loss Function का इस्तेमाल आपके पास किसी भी पैरामीटर्स को बेस्ट निकालने के लिए, मतलब आपके पास यहाँ पे क्या है, पैरामीटर की बेस्ट वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करते हैं, Loss Function का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे दो टर्म्सलॉजी आती है, पहली टर्म्सलॉजी आती है आपके पास यहाँ पर Loss Function, दूसरी पैरामीटर्स आता है आपके पास यहाँ पर कॉस्ट फंक्शन। तो loss function and cost function में क्या डिफरेंशिएट है? यस, पहला यहाँ पे क्या है यहाँ पर कि Loss Function और कॉस्ट फंक्शन में क्या डिफरेंशिएट है। तो देखिए Loss Function और कॉस्ट फंक्शन में बहुत ज्यादा डिफरेंशिएट है, काफी लोग इसे सेम मानते हैं, लेकिन ये दोनों चीजें सेम टर्मिनोलॉजी नहीं है, दोनों के अंदर बहुत ही बड़ा मेजर डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है यहाँ पर जरा बात करें तो देखिए इसको समझने के लिए मैं एग्जाम्पल के तौर पर एक डेटा ले रहा हूँ। जैसे मान लीजिए मेरे पास x1 एक कॉलम है यहाँ पर, यस x2 एक कॉलम है यहाँ पर, और इसके करस्पॉन्डिंग y आउटपुट है, और इसके साथ साथ y हैट हमारा प्रेडिक्टेड आउटपुट है, राइट। अब मान लीजिए y की वैल्यू आपके पास 2 3 4 5 आ रही है यहाँ पर, और y हैट की वैल्यू 3 4 5 और 6 आ रही है यहाँ पर। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर लॉस के बारे में, तो लॉस की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी गाइज यहाँ पर आपके पास थ्री माइनस टू होगी। मतलब आप क्या कर रहे हैं, केवल और केवल जब आप यहाँ पर सिंगल डेटा पैरामीटर्स के ऊपर आप यहाँ पर एरर फाइंड आउट कर रहे हैं, या फिर सिंगल डेटा पैरामीटर के ऊपर जब आप यहाँ पर लॉस फाइंड आउट करते हैं, तो वो आपके पास क्या कहलाता है गाइज यहाँ पर लॉस कहलाता है, बेसिकली सिंपल लॉस कहलाता है। और उसका जो फंक्शन होता है गाइज यहाँ पर, वो फंक्शन क्या होता है यहाँ पर अकॉर्डिंग टू आप यहाँ पर कौन सी एल्गोरिथम इस्तेमाल कर रहे हैं, अकॉर्डिंग टू कौन सा Neural Network इस्तेमाल कर रहे हैं उसके ऊपर होता है। लेकिन बेसिक मैं बात करूं यहाँ पर वो क्या होता है, y माइनस वाई हैट का होल स्क्वायर होता है यहाँ पर। इस बेसिक Loss Function का हम इस्तेमाल करते हैं, राइट। लेकिन हम यहाँ पर हर बार एक एक लाइन के ऊपर, मतलब आपके पास एक एक आपकी जो रो है उनके ऊपर लॉस फाइंड आउट नहीं करते हैं। तो क्या करते हैं हम यहाँ पर सभी जो आपके पास लाइंस है यहाँ पर, जब भी सभी जो डेटा है यहाँ पर, उन सभी के ऊपर हम क्या करते हैं, लॉस फाइंड आउट करते हैं। अब सभी डेटा के ऊपर जब हम लॉस फाइंड आउट करते हैं तो उनका हमें क्या चाहिए, हमें यहाँ पर एवरेज चाहिए। मतलब बेसिकली बात करूं यहाँ पे गाइस तो हमें उनका मीन यहाँ पे फाइंड आउट करना होता है। तो जब हम यहाँ पर हमारे पास जितने भी डेटा पॉइंट्स हैं उन डेटा पॉइंट्स के मीन को फाइंड आउट करते हैं, तो वो जो आपके पास डेटा जो आंसर निकलता है या फिर उससे जो फॉर्मूला आपका जनरेट होता है यहाँ पर, तो वो आपके पास क्या होता है, कॉस्ट फंक्शन होता है। और उससे जो वैल्यू निकलती है यहाँ पर वो क्या होती है गाइस, यहाँ पर कॉस्ट वैल्यू होती है। मतलब मैं बेसिकली गाइस बात करूं कि यहाँ पर मैंने क्या किया, सभी का लॉस निकाल लिया, जैसे L1 इसका लॉस निकाल लिया, L2 निकाल दिया, L3 निकाल दिया, L4 निकाल दिया, राइट। ये निकालने के बाद में हमने क्या किया, मीन निकाल दिया इसका, मतलब हमने क्या किया, इसकी एवरेज वैल्यू फाइंड आउट कर ली, that is called of cost. और इसके लिए जो रिगार्डिंग हमने फंक्शन यूज किया है यहाँ पर, that is called of cost function. तो बेसिकली हम यहाँ पर पहले हम ये चीज क्लियर कर लेते हैं कि लॉस और कॉस्ट में क्या डिफरेंस होता है। तो लॉस आपके पास क्या है गाइज, यहाँ पर केवल सिंगल डेटा पॉइंट के ऊपर हम जो एरर फाइंड आउट करते हैं that is called of loss. और जब हम यहाँ पर एंटायर डेटा के ऊपर हम जो लॉस फाइंड आउट करके उसका मीन निकालते हैं that is called of cost. और अब आगे जितनी भी चीजें हमारे पास आने वाली है, जितने भी फंक्शंस हम पढ़ने वाले हैं, उन सभी के अंदर हम क्या करने वाले हैं, एवरेज को देखने वाले हैं। मतलब हम वहां पे एवरेज की बात करेंगे ठीक है, तो वो हमारे लिए कैसे होंगे, कॉस्ट फंक्शन होंगे। तो बेसिकली Loss Function और कॉस्ट फंक्शन के अंदर बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस है, राइट। तो चलिए अब यहाँ पर समझते हैं कि Deep Learning के अंदर कौन-कौन से Loss Function हमें देखने को मिलते हैं। तो चलिए अब जरा यहाँ पर देखें तो देखिए Loss Function क्या होता है, तो Loss Function क्या करता है, आपके मॉडल के इवोल्यूशंस को गाइड करता है। मतलब बेसिकली आपका मॉडल कितनी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है, कितनी एरर यहाँ पे कर रहा है, इस चीज को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करते हैं, Loss Function का इस्तेमाल करते हैं। अब जरा बात करें गाइस यहाँ पर, तो हमारे पास कितने टाइप्स के Loss Function होते हैं। तो बेसिकली हमने क्या किया, हमारे डेटा को तीन चार पार्ट के अंदर डिवाइड कर रखा है। पहला जो हमारा पार्ट है यहाँ पर Deep Learning के अंदर, वो है हमारा रिग्रेशन मॉडल। यस, जब हम बात करें यहाँ पर कि हमारा जो पहला मॉडल कौन सा है, वो हमारा रिग्रेशन मॉडल है। रिग्रेशन मॉडल के अंदर हमें कौन सा मिलता है लॉस यहाँ पर, तो मीन स्क्वायर एरर मिलता है, मीन एब्सोल्यूट एरर मिलता है, और कौन सा मिलता है, हबर्ड लॉस मिलता है। इसके साथ साथ यदि मैं बात करूं क्लासिफिकेशन के बारे में, तो क्लासिफिकेशन के अंदर हमने बाइनरी मिला है यहाँ पर, बाइनरी के साथ साथ हमें कैटेगोरिकल मिलता है। इसके साथ साथ हमारे पास ऑटो एनकोडर के अंदर के एल डाइवर्जन लॉस मिलता है यहाँ पर, एंड यहाँ पर गेन जो हमारा नेटवर्क है यहाँ पर, उसके अंदर हमें डिस्क्रिमिनेटेड लॉस मिलता है, मिन मैक्स गेन मिलता है यहाँ पर। ऑब्जेक्ट डिटेक्शन के अंदर हमें फोकल लॉस मिलता है यहाँ पर, और वर्ड एम्बिगुअस सिस्टम जिसे हम एनएलपी के थ्रू वर्क करते हैं यहाँ पर, उसके अंदर आपका क्या मिलता है, ट्रिपलेट लॉस मिलता है। अब ये इतने सारे हमारे पास क्या होता है, लॉस के फंक्शन होते हैं अकॉर्डिंग टू Neural Network. हमारे पास बहुत सारे तरह के Neural Network होते हैं, जैसे ए एन एन हो गया, उसके बाद हमारा सी एन एन हो गया यहाँ पर, उसके बाद हमारा आर एन एन हो गया, इसके अंदर हमारे हिडन लेयर्स हो गए। तो बहुत सारी जगह होती है यहाँ पर, हमारे पास बहुत सारी जगह पर बहुत अलग-अलग टाइप के Loss Functions यहाँ पर वर्क करते हैं। तो बस हम उन्हीं के बारे में जान रहे हैं यहाँ पर। तो बेसिकली अभी मैं आपको थोड़ा और डिटेल के साथ एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ कि रिग्रेशन लॉस के अंदर हमें मीन स्क्वायर एरर कब यूज करना चाहिए, मीन एब्सोल्यूट एरर कब यूज करना चाहिए, आपके पास हबर्ड लॉस कब यूज करना चाहिए। इसके साथ साथ क्लासिफिकेशन के अंदर बात करें, बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी हमें कब यूज करना चाहिए, कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी कब हमें यूज करना चाहिए, इसके बारे में अब हम डिटेल के साथ देखने वाले हैं। इसके साथ साथ ये जो Loss Function होते हैं ये आपके पास क्या करते हैं, बैक प्रोपोगेशन में बहुत यूज आते हैं। जब भी आप Neural Network को ट्रेन कर रहे होते हैं तो Neural Network को ट्रेन करते वक्त आपको बैक प्रोपोगेशन का यूज करना पड़ता है, जिसके थ्रू आपके पास वेटेज और बायस की वैल्यू क्या होती है, अपडेट होती है। मतलब वेटेज और बायस की वैल्यू क्या होती है आपके पास यहाँ पर बेस्ट वैल्यू आपको फाइंड आउट होती है। तो ये बेस्ट वैल्यू को निकालने के लिए हमें किसकी जरूरत पड़ती है, Loss Function की जरूरत पड़ती है। विदाउट एनी Loss Function आप इस चीज को नहीं निकाल सकते। तो इन चीजों के लिए हमें क्या चाहिए, Loss Function चाहिए। तो बस हम उसी की बात को जान रहे हैं यहाँ पर कि किस समय कौन-कौन से Loss Function हम यूज करते हैं। चलिए अभी हम बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर रिग्रेशन लॉस के बारे में। रिग्रेशन लॉस के अंदर जो सबसे पॉपुलर, जो सबसे बेस्ट Loss Function है, that is a mean square loss. Yes, ये कौन सा है यहाँ पर मीन स्क्वायर लॉस है। इसको काफी लोग स्क्वायर लॉस भी बोलते हैं। There is a L two loss यहाँ पर बोला जाता है। यहाँ पर इस लॉस का फंक्शन का फॉर्मूला क्या है यहाँ पर गाइस, कि जो भी आपका ओरिजिनल वैल्यू आ रही है उसमें से आप क्या करें, प्रेडिक्टेड वैल्यू को क्या करें, सब्ट्रैक्ट कर लें।
सब्ट्रैक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, स्क्वायर करना है, और स्क्वायर करने के बाद उसका क्या करना है, मीन निकाल देना है। तो that is a mean square error loss, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, मीन स्क्वायर एरर लॉस बोलता है यहाँ पर इसे। अब ये मीन स्क्वायर एरर लॉस हमें कब यूज करना पड़ता है, तो जनरली ये जो लॉस है यहाँ पर वो आपके पास ऑलमोस्ट सारी जगह यूज होता है यहाँ पर, जब भी आप लीनियर रिग्रेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर जब भी आप Deep Learning के अंदर रिग्रेशन एनालिसिस का इस्तेमाल करेंगे तब भी आप इस रिग्रेशन लॉस के अंदर आप मीन स्क्वायर एरर लॉस का इस्तेमाल करेंगे। और इसके पीछे रीजन क्या है यहाँ पर, क्योंकि ये जो लॉस है यहाँ पर ये डिफरेंशिएबल है। अब ये डिफरेंशिएबल है तो इसका यूज क्यों किया जा रहा है, डिफरेंशिएबल है तो कहाँ डिफरेंशिएबल यूज होता है, तो देखिए जब भी आप बैक प्रोपोगेशन का इस्तेमाल करते हैं तो बैक प्रोपोगेशन के अंदर जो आपका वेटेज अपडेट करने का जो फॉर्मूला होता है यहाँ पर, मतलब जिसे हम यहाँ पर ग्रेडियंट डिसेंट फॉर्मूला बोलते हैं यहाँ पर, तो वो ग्रेडियंट डिसेंट का फॉर्मूला क्या होता है गाइस यहाँ पर, तो ग्रेडियंट डिसेंट का फॉर्मूला होता है W new, yes W new equals to क्या होता है गाइस यहाँ पर, डब्ल्यू ओल्ड माइनस आपके पास क्या होता है lambda, it's call of learning rate, और उसके बाद क्या होता है डीएल बाय आपके पास क्या होता है डी डब्ल्यू। यस, ये आपके पास क्या होता है, आपका ग्रेडियंट डिसेंट का फॉर्मूला होता है जो कि बैक प्रोपोगेशन में लगता है। अब ये जो फॉर्मूला आपका लग रहा है इसके अंदर आपके पास क्या होता है, आपका डीएल बाय डी डब्ल्यू होता है, मतलब ये आपका क्या होता है लॉस का डिफरेंशिएबल होता है। तो देखिए ये जो डेटा आपके पास दिख रहा है ये क्या है आपके पास यहाँ पर स्क्वायर है यहाँ पर, तो बेसिकली स्क्वायर जो होता है आपका यहाँ पर डिफरेंशिएबल होता है। यहाँ पर क्यों होता है यहाँ पर, रीजन बहुत सिंपल है, क्योंकि इसके अंदर हमें कोई भी शार्प पॉइंट नहीं देखने को मिलता है, मतलब आपके पास क्या है ये प्रॉपरली डिफरेंशिएबल है। और जब आप इसे प्लॉटिंग करेंगे ना तो आपको कैसा मिलेगा गाइज, यहाँ पर आपको एक पैराबोलिक कर्वेचर मिलेगा, और इस पैराबोलिक कर्वेचर के अंदर हमें ये जो सबसे मिनिमम पॉइंट है ये निकालने में बहुत ज्यादा आसानी रहेगी। तो बेसिकली आपके पास जब भी आप यहाँ पर वेटेज को अपडेट करते हैं या फिर जब आप वेटेज की वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं तब आप क्या करते हैं, मीन स्क्वायर एरर लॉस का इस्तेमाल करते हैं। अब पॉइंट यहाँ पे आता है कि कब आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है। तो देखिए जब आपके डेटा के अंदर बहुत सारे आउटलायर हैं, यस बहुत सारे आउटलायर है यहाँ पर, तब आप इसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। क्यों नहीं करना यहाँ पर, सिंपल सा रीजन ये है क्योंकि देखिए इसके अंदर जो आपके पास लॉस के अंदर जो टर्मिनोलॉजी यूज हो रही है वो आपके पास स्क्वायरिंग की हो रही है। तो ये क्या करेगा गाइज यहाँ पर, जैसे आपके पास मान लीजिए कि आपके पास यहाँ पे डेटा है, ठीक है, उस डेटा के अंदर यदि आपके पास एरर है, एरर आपके पास यहाँ पर मिनिमम आई, जैसे वन आई आपके एरर, टू आई एरर, थ्री आई एरर, तो ठीक है, लेकिन जैसे आपके पास आउटलायर होगा तो आउटलायर में एरर ज्यादा आएगी यहाँ पर, तो जब आपके पास आउटलायर में ज्यादा आएगी तो वो स्क्वायर करेंगे तो वो टर्म्स और ज्यादा बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से आपके पास क्या होगा, आपकी जो लाइन के अंदर जो शिफ्टिंग है वो बहुत ज्यादा आपके पास देखने को मिलेगी। तो बेसिकली गाइस यदि आपके सिस्टम के अंदर आउटलायर है, यदि आपके सिस्टम के अंदर क्या है यहाँ पर आउटलायर प्रेजेंट है, तो आप यहाँ पर मीन स्क्वायर एरर लॉस का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि उस वक्त ये आपके पास क्या करेगा, आपके सिस्टम के अंदर रॉन्ग प्रेडिक्शन करना स्टार्ट कर देगा। क्योंकि आपके पास जो आपकी प्रेडिक्शन लाइन है या फिर आपके जो प्रेडिक्शन आउटपुट है यहाँ पर वो आउटलायर की तरफ टिल्ट कर देगा बहुत ज्यादा, जिसकी वजह से आपका क्या होगा यहाँ पे गाइस, आप यहाँ पर बेटर रिजल्ट नहीं देख पाएंगे। तो फिर इसका अल्टरनेटिव क्या है? तो इसका अल्टरनेटिव आता है गाइस यहाँ पर mean absolute error. Yes, mean absolute error का इस्तेमाल करें। जब भी आपके डेटा सेट के अंदर आपके पास क्या है आउटलायर प्रेजेंट हो, तब आप क्या करें, मीन एब्सोल्यूट एरर का इस्तेमाल करें। अब मीन एब्सोल्यूट एरर के अंदर क्या करते हैं गाइस यहाँ पर कि जो भी आपकी एरर है y माइनस वाई हैट जो आपकी एरर है यहाँ पर, इसका आप क्या करते हो गाइस यहाँ पर मॉडुलस लेते हो। क्या ले लेते हैं यहाँ पर, मॉडुलस यहाँ पर कंसिडर कर लेते हैं। मॉडुलस का मतलब क्या होता है गाइस यहाँ पर, मॉडुलस का मतलब सिंपल सा ये है कि इस मॉडुलस के अंदर जब भी आपकी कोई पॉजिटिव वैल्यू आएगी तो वो तो एज इट इज रिटर्न कर देगी, लेकिन जब भी आपकी नेगेटिव वैल्यू आती है गाइस यहाँ पर तो ये उसे क्या करती है, पॉजिटिव में रिटर्न करती है। किसमें रिटर्न करती है, पॉजिटिव में आपके पास यहाँ पर रिटर्न करके दे देती है। तो बेसिक गाइस यहाँ पे बात करें तो मॉडुलस का मतलब क्या हुआ गाइस यहाँ पर y माइनस वाई हैट आपके पास आ गया, तो इसका आपने क्या किया, मॉडुलस किया, मतलब आपके नेगेटिव वैल्यू को भी क्या कर देगा, ये पॉजिटिव रिटर्न कर देगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर मीन ले लेना है। देखिए इसका यूज जनरली ज्यादातर नहीं किया जाता है, ठीक है। क्यों नहीं किया जाता, क्योंकि जब आप इस मॉड का ग्राफ बनाते हैं यहाँ पर तो ये ग्राफ क्या होता है यहाँ पर, ये ग्राफ आपका नॉन डिफरेंशिएबल होता है। रीजन इसका सिंपल से ये है क्योंकि ये आपके पास क्या करता है, एक शार्प कॉर्नर पॉइंट देता है। यस, ये आपके पास क्या है, एक शार्प कॉर्नर पॉइंट देता है। क्यों देता है, क्योंकि जब आप यहाँ पर इसे नेगेटिव वैल्यू डाल रहे हैं तब तो ये पॉजिटिव रिजल्ट दे रहा है यहाँ पर, जब आप यहाँ पर पॉजिटिव रिजल्ट डाल रहे हैं तब भी आपका क्या कर रहा है, पॉजिटिव रिजल्ट दे रहा है, राइट। तो जब भी आपका क्या कर रहा है, यहाँ पर पॉजिटिव रिजल्ट दे रहा है। चलिए इसको थोड़ा और अच्छे से सिंप्लीफाई करने के लिए मैं इस ग्राफ को क्या करता हूँ, इधर बना लेता हूँ। और जब आप इसमें जीरो देते हैं यहाँ पर तो जीरो पे ये क्या देता है, रिजल्ट आपको जीरो ही देता है। तो बेसिकली ये जीरो नंबर पॉइंट पे आपका क्या करता है यहाँ पर, आपके पास ये शार्प पॉइंट आपको देता है। इस वजह से आपके पास क्या है, ये आपके पास नॉन डिफरेंशिएबल आपके पास क्या है इक्वेशन है, या फिर नॉन डिफरेंशिएबल आपके पास क्या है यहाँ पर लॉस है। लेकिन इसका इस्तेमाल उस वक्त करना है जब आपके सिस्टम में आउटलायर बहुत सारे हो और आउटलायर आपको कंसिडर करने हो यहाँ पर, तब आप क्या करेंगे, इसका इस्तेमाल आप करेंगे। लेकिन अब इसके अंदर आती है कि इसके अंदर हम प्रेडिक्शन वैल्यू कहां से निकालेंगे, जब हमारे पास यहाँ पर ये डिफरेंशिएबल नहीं है तो फिर हम ग्रेडियंट डिसेंट का यूज इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो ग्रेडियंट डिसेंट क्या करता है गाइस यहाँ पर कि ये एग्जैक्ट पॉइंट पे तो रिजल्ट नहीं निकालता है, मतलब इसके अंदर आपको एग्जैक्ट आंसर नहीं मिलेगा, इसके अंदर आपको क्या मिलेगा, इस तरफ आपका आंसर मिलेगा, मतलब ऊपर ऊपर तक आपके थोड़े थोड़े आंसर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो बेसिकली मीन एब्सोल्यूट एरर जो आपके पास है यहाँ पे गाइस, वो आपके पास क्या है, आपके पास एक नॉन डिफरेंशिएबल है यहाँ पर, और इसका जो रिजल्ट है यहाँ पर वो एग्जैक्ट ना मिलते हुए आपको कुछ लमसम आइडिया के हिसाब से आपको देखने को मिलता है। तो बेसिकली आपके पास मीन एब्सोल्यूट एरर का मिलना है जब आपके सिस्टम के अंदर आउटलायर प्रेजेंट हो। अब आता है यहाँ पर हबर्ड लॉस। अब ये हबर्ड लॉस कब काम करता है, तो बेसिकली हबर्ड लॉस के बारे में बात करें यहाँ पर, तो आपके पास मान लीजिए सपोज करें आपके पास एक ऐसा डेटा है जिसके अंदर थर्टी परसेंट आपके पास क्या है, आउटलायर है। Yes, thirty percent of your data, yes thirty percent of your data आपके पास किसमें है यहाँ पर आउटलायर के अंदर है और रिमेनिंग 70 परसेंट जो डेटा है यहाँ पर आपके पास नॉर्मल डेटा के तौर पे। तो अब इसके अंदर यहाँ पे क्या है, आपका डेटा कितना है, 30 टू 35 परसेंट यदि आपके पास आउटलायर में है तो वो डेटा आउटलायर नहीं कहलाएंगे। उस डेटा के अंदर जो आपका डेटा पड़ा है यहाँ पर वो आउटलायर डेटा नहीं कहलाते हैं। तो फिर अब यहाँ पे क्या करें, तो उस सिचुएशन के अंदर वो डेटा आपके पास एक कंसिडरेबल डेटा है, बस आपके पास डेटा क्या है उस डेटा से थोड़ा सा दूर किसी रेंज के अंदर जा चुका है यहाँ पर। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर हमें क्या करना है गाइस, यहाँ पर हमें यूज करना है हबल लॉस। जब आपके पास आउटलायर जो है एक दो परसेंट ना होते हुए आपके पास क्या हो जाए थर्टी फोर्टी परसेंट, मतलब आपके पास यहाँ पर हाफ परसेंट ऑफ डेटा आपके पास क्या हो जाए यहाँ पर आउटलायर में कन्वर्ट हो जाए, तो you go to a Hubbard loss. Yes, Hubbard loss आपके पास इस्तेमाल करना है। अब हबल लॉस कैसे इस्तेमाल करना है गाइस यहाँ पर, तो हबल लॉस के अंदर दो आपकी सिचुएशन आपके पास होती है यहाँ पर। हबल लॉस जो होता है गाइस यहाँ पर एक पैरामीटर पे काम करता है, that's call of hyper parameter. Yes, ये हाइपर पैरामीटर की वैल्यू ट्यून होती है यहाँ पर। और ये हाइपर पैरामीटर क्या है यहाँ पर, ये आपके पास क्या है हबल loss function का एक ट्रांजिशन है। क्या है यहाँ पर Hubbard loss transition, Hubbard loss point का यहाँ पर क्या है एक ट्रांजेक्शन है यहाँ पर इस वैल्यू के डेल्टा की, ठीक है। ये क्या करता है गाइस यहाँ पर, जब ये वैल्यू एक हाइपर पैरामीटर से कम आती है, मतलब आपकी लॉस की वैल्यू किसी हाइपर पैरामीटर से कम आ जाती है, तब तो ये आपके पास क्या करता है basically mean square error loss की तरह काम करता है। लेकिन जब एक हाइपर पैरामीटर की वैल्यू जो होती है उससे लॉस की वैल्यू ज्यादा आ जाती है, यस लॉस की वैल्यू क्या आती है उससे भी ज्यादा आ जाती है, तब आपके पास क्या करता है बेसिकली गाइस आपके पास यहाँ पर नॉर्मली वर्क करता है, मतलब आपके पास हबल लॉस नॉर्मली वर्क करता है। तो बेसिकली गाइस यहाँ पर बात करें तो रिग्रेशन के अंदर हमें तीन तरह के लॉस देखने मिलते हैं। कौन कौन से लॉस हमारे पास है यहाँ पर, सबसे पहला लॉस है यहाँ पर मीन स्क्वायर एरर लॉस यहाँ पर, राइट। ये कब यूज करना है, नॉर्मल केसेस के अंदर यूज करना है। लेकिन जब आपके सिस्टम में आउटलायर हो और आउटलायर आपको कंसिडर करने हो यहाँ पर, तो आप यहाँ पे कौन सा यूज करेंगे, मीन एब्सोल्यूट लॉस का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन जब आपके सिस्टम के अंदर आपके पास 30 टू 40 परसेंट डेटा आउटलायर में प्रेजेंट हो, तब उस केस में आप क्या करेंगे, हबल लॉस का इस्तेमाल करेंगे। तो ये किसके थे, रिग्रेशन एनालिसिस के लॉस थे। अब बात करते हैं यहाँ पर क्लासिफिकेशन एनालिसिस के लॉस के बारे में। देखिए तो अब हम जानते हैं यहाँ पर पहला लॉस के बारे में, that is binary cross entropy के बारे में जानते हैं। तो देखिए बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी जो लॉस है यहाँ पर, ये कब इस्तेमाल किया जाता है, इसे हम लॉग लॉस भी बोलते हैं। इसका जो फॉर्मूला है गाइस यहाँ पर, ये आपके पास होता है लॉग लॉस का फॉर्मूला। इसके अंदर लॉग का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए हम इसे लॉग लॉस भी बोलते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये कब इस्तेमाल किया जाता है, ये आपके पास उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब आपके पास कोई भी आपका डेटा सेट, यस किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर, डेटा सेट के अंदर बात कर रहे हैं। डेटा सेट का यदि आपके पास यहाँ पर आउटपुट जो है यहाँ पर वो किसके अंदर हो, यहाँ पर बाइनरी फॉर्मेट के अंदर हो। किसके फॉर्मेट में हो, बाइनरी फॉर्मेट के अंदर। बाइनरी फॉर्मेट का मतलब क्या है यहाँ पे गाइस, जीरो या वन के फॉर्मेट में हो या फिर कैट एंड डॉग के फॉर्मेट में हो। आपका जो रिजल्ट है यहाँ पर वो दो ही रिजल्ट के अंदर मिल रहा है। दो ही रिजल्ट का मतलब क्या है गाइस, यहाँ पर आपके पास जीरो या वन मिल रहा है, कैट एंड डॉग मिल रहा है, या फिर कोई भी दो नंबर मिल रहा है यहाँ पर। उस वक्त आपके पास क्या करते हैं, लॉग लॉस का इस्तेमाल किया जाता है। तो जब भी आपके डेटा का रिजल्ट जो हो बाइनरी फॉर्मेट में हो, तब आपका ये वाला जो फॉर्मूला है वो इस्तेमाल किया जाता है। अब ये फॉर्मूला कैसे वर्क करता है जरा उसे डिटेल के साथ समझते हैं। देखिए आपका जो आउटपुट है वो किसमें है, बाइनरी फॉर्मेट में। बाइनरी फॉर्मेट का मतलब क्या है, यहाँ पर जीरो या वन के फॉर्मेट में है यहाँ पर। तो देखिए जब आपके जो आउटपुट की वैल्यू है, यस, जब आपके पास जो आपका आउटपुट जो है यहाँ पर उस आउटपुट की वैल्यू जीरो होती है, तब आपके पास ये लॉस का फॉर्मूला कैसे वर्क करता है। तो ये लॉस का फॉर्मूला आ जाता है one upon N, yes one upon N summation of आपके पास क्या आ जाएगा गाइस यहाँ पर I equals to one to N आ जाएगा यहाँ पर। और उसके बाद देखिए क्या फॉर्मूला बन जाएगा यहाँ पर आपके पास log of, yes log of one minus y hat आपके पास बन जाएगा। मतलब देखिए क्या हो रहा है गाइस यहाँ पर, देखिए इसमें जीरो आ जाएगा तो जीरो इंटू लॉग के साथ मल्टीप्लाई होकर क्या बनेगा, जीरो बन जाएगा यहाँ पर बेसिकली। लेकिन इस केसेस में वन माइनस जीरो के क्या बनेगा, वन बनेगा। तो ये आपका जो पीछे वाला जो मेथड है यहाँ पर ये यूज करेगा, मतलब जो पीछे वाला जो रिजल्ट है यहाँ पर वो वर्किंग में आएगा। लेकिन जब भी आपका जो आपका आउटपुट है यहाँ पर वो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर वन हो जाए, तो उस केसेस में ये जो फॉर्मूला है वो चेंजेस होके क्या बनेगा, one upon N summation of I is equal to one to N की बात करेंगे यहाँ पर, और ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा गाइस यहाँ पर वाई, आपके पास वाई की वैल्यू तो वन हो गई यहाँ पर, देन आपके पास क्या रिजल्ट बनेगा, लॉग ऑफ वाई हैट आपके पास बन जाएगा। मतलब आपके पास देखिए ये one minus one, one minus one is equal to zero हो जाएगा, जीरो इस पूरे टर्म से मल्टीप्लाई होकर जीरो बन जाएगा। तो पीछे कौन सी टर्म्स लॉजिक रह गई, पीछे आपकी ये वाले टर्म्स लॉजिक रह गई है गाइस यहाँ पर, तो बेसिकली ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा। तो बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी जो लॉस है यहाँ पर ये दो तरीके से वर्क करता है। कैसे, आपके पास आउटपुट पे डिपेंड करता है, आउटपुट is equal to zero रहेगा तो कुछ और रिजल्ट आएगा, आउटपुट is equal to one रहेगा तब आपके पास क्या करेगा, कुछ और रिजल्ट आपको देखने मिलेगा। तो ये कब काम आता है, जब आपके क्लासिफिकेशन के अंदर आपका जो डेटा है यहाँ पर उसका जो आउटपुट है वो बाइनरी हो, लेकिन अब आपका आउटपुट जो है वो बाइनरी ना होते हुए आपके पास क्या हो जाए, कैटेगोरिकल में हो जाए। कैटेगोरिकल का मतलब क्या है, बहुत सारे हो जाए, जैसे कैट डॉग काउ इस तरह से आपके पास आ जाए, तब आप क्या करेंगे, तो उसके लिए हम यूज करते हैं कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी। जैसे उसके लिए हम क्या करते हैं, कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी का इस्तेमाल करते हैं। ये कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी कैसे वर्क करता है, तो बेसिकली यहाँ पे जो अभी आपका डेटा है समीशन करके उन सबका यूज किया जाता है। अब ये कैसे यूज किया जाता है गाइस, यहाँ पे जरा बात करें, तब हम क्या करते हैं, कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी का इस्तेमाल करते हैं। अब ये कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी कैसे काम करता है, जैसे लेट सपोज आपके पास जो आपका आउटपुट है वो इस तरह से आ रहा है, यहाँ पर कैट आ रहा है, यहाँ पर आपके पास यहाँ पर डॉग आ रहा है, यहाँ पर देन आपके पास क्या आ रहा है, यहाँ पर काउ आ रहा है, राइट, इस तरह से रिजल्ट आ रहा है। तो ये क्या करेगा यहाँ पर गाइस माइनस वाई, और ये वाई आउटपुट किसका हो जाएगा गाइस यहाँ पर कैट का हो जाएगा, और ये किसका लेगा लॉग ऑफ आपके पास क्या आएगा वाई हैट आपके पास आ जाएगा किसका, कैट का आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर माइनस आ जाएगा, क्योंकि देखिए इसके बाद आपका माइनस टर्म लगा हुआ है, तो एक काम करते हैं यहाँ पर इसको माइनस को बाहर निकाल देते हैं एक बार के लिए, यस माइनस को बाहर निकाल देते हैं और अंदर ही अंदर चलते हैं। देन प्लस आएगा यहाँ पर, और प्लस आके क्या मिलेगा गाइस यहाँ पर आपके पास क्या मिलेगा, वाई ऑफ डॉग मिलेगा यहाँ पर, लॉग ऑफ आपके पास क्या मिलेगा, वाई ऑफ हैट आपके पास क्या मिलेगा, डॉग मिलेगा, एंड उसके बाद प्लस ऑफ आपके पास क्या मिलेगा यहाँ पर वाई हैट ऑफ काउ मिलेगा, काउ के अंदर आपको क्या मिलेगा, लॉग ऑफ आपके पास क्या मिलेगा, वाई हैट ऑफ यहाँ पर काउ मिलने वाला है, राइट। तो ये जो फॉर्मूला है आपके पास कुछ इस तरह से वर्क करेगा यहाँ पर, कब, जब आपके पास कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी के अंदर होता। अब देखिए कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी जो होता है यहाँ पर ये इंटरनली कैसे वर्क करता है, तो इंटरनली क्या करता है गाइस यहाँ पर आपके पास जो आपका कैटेगोरिकल डेटा है, जैसे कैटेगोरिकल मतलब आपके पास एक से ज्यादा यहाँ पर डेटा है यहाँ पर, जैसे कि आपके पास आ गया यहाँ पर कैट आ गया, फिर आपका डॉग हो गया यहाँ पर, फिर आपका यहाँ पर काउ हो गया। तो ये क्या करता है कि आपके पास जो आपका आउटपुट है उसकी वन हॉट एनकोडिंग कर लेता है। मतलब आपके पास क्या करता है गाइस यहाँ पर कैट अलग कर देता है, फिर उसके बाद डॉग अलग कर लेता है यहाँ पर, एंड देन आपके पास यहाँ पर काउ अलग कर देता है, राइट। फिर उसके बाद क्या करता है यहाँ पर जैसे वन है मतलब आ रहा हो तो वन कर देता है, देन बाकी जगह remaining zero zero one zero then zero zero and one. इस तरह से आपके पास क्या करता है, आपके आउटपुट की वन हॉट एनकोडिंग कर देता है। अब यहाँ पे एक पॉइंट आता है कि जब आपके पास यहाँ पर कैटेगरी जो है आपके डेटा के अंदर वो बहुत ज्यादा हो, जैसे अभी दो तीन कैटेगरी है तब तो आपके पास यहाँ पर क्या करें, कैटेगरी क्रॉस एंट्रोपी का इस्तेमाल करें। लेकिन जब आपके पास यहाँ पर तीन चार से ज्यादा आपके पास कैटेगरी आ जाए, जैसे दस कैटेगरी आ जाए, बीस कैटेगरी आ जाए, तो उस वक्त कैटेगरी क्रॉस एंट्रोपी का इस्तेमाल हम नहीं करते हैं, क्योंकि उस समय हम यहाँ पर वन हॉट एनकोडिंग करेंगे तो वन हॉट एनकोडिंग की जो वैल्यू होगी, जो डेटा पैरामीटर होंगे वो बहुत ज्यादा बन जाएंगे। तो फिर उस वक्त हम क्या करेंगे, यस उस वक्त हम यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं स्पार्स कैटेगरी क्रॉस एंट्रोपी। और स्पार्स कैटेगरी क्रॉस एंट्रोपी के अंदर क्या होता है कि गाइज आपका जो आपका आउटपुट है उस आउटपुट को हम क्या करते हैं, वन हॉट एनकोडिंग की जगह लेबल एनकोडिंग करते हैं। लेबल एनकोडिंग का मतलब क्या है, वन टू थ्री फोर यहाँ पर इस तरह से हम क्या करते हैं रिजल्ट के तौर पे देते हैं। तो बेसिकली जब भी आपके जो आउटपुट है, यदि आपका आउटपुट यहाँ पर तीन चार यहाँ पर हो, कैटेगरी के अंदर तीन चार कैटेगरी के अंदर आउटपुट हो, तो you go to a categorical cross entropy. लेकिन जब आपके पास आपका जो आउटपुट है वो बहुत ज्यादा हो, यहाँ पर बहुत ज्यादा टर्म्स के अंदर हो, then you go to a sparse categorical cross entropy, right. आपको क्या करना है यहाँ पर स्पार्स कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी का इस्तेमाल करते हुए आपको आगे बढ़ना है, क्योंकि इसके अंदर आपके जो डेटा पॉइंट है उसकी लेबल एनकोडिंग होती है। लेबल एनकोडिंग का मतलब क्या है गाइस, यहाँ पर वन टू थ्री फोर इस तरह से नंबर दिए जाते हैं आपके डेटा पॉइंट को, और फिर आपके पास क्या होता है, प्रेडिक्शन इस्तेमाल होता है यहाँ पर। तो इस तरीके से आप क्या करते हैं, क्लासिफिकेशन में तीन लॉस का इस्तेमाल करते हैं, और वो तीन लॉस कौन कौन से हैं, बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी कब इस्तेमाल करना है, जब आपके डेटा पॉइंट के अंदर आउटपुट के अंदर जो भी आपका डेटा है यहाँ पर वो बाइनरी फॉर्मेट के अंदर हो, मतलब जीरो वन के अंदर हो। और यहाँ पर कैटेगरी क्रॉस एंट्रोपी का इस्तेमाल कब करना है, जब आपके पास यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट हो, मतलब आपके पास दो से ज्यादा यहाँ पर आउटपुट हो लेकिन पांच छह से कम आपके पास आउटपुट हो, तब आप क्या करेंगे, कैटेगरी क्रॉस एंट्रोपी का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन जब आप नंबर ऑफ आउटपुट यहाँ पर बहुत ही ज्यादा आपके पास हो जाए, आपके पास फाइव टू ज्यादा आपके पास यहाँ पर आउटपुट हो जाए, तब you go to a sparse categorical cross entropy, right. तो ये इस तरह के आपके पास क्या होता है, क्लासिफिकेशन के अंदर लॉस होता है और रिग्रेशन के अंदर लॉस होता है। इन्हीं लॉस का इस्तेमाल आगे चलते हुए हम कहाँ पे करने वाले हैं, हम बैक प्रोपोगेशन में करने वाले हैं। इसके साथ साथ जब हम आर्टिफिशियल Neural Network बनाएंगे यहाँ पर, तब भी हम इसी का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो राइट गाइस, आई थिंक आप सभी को क्लियर हो गया होगा कि लॉस क्या होते हैं और कितने टाइप के लॉस Deep Learning के अंदर इस्तेमाल किया जाते हैं। आगे चलते हुए हम और भी तरह तरह के यहाँ पर Neural Network के बारे में बात करेंगे और उनके अंदर आपके पास लगाए जाने वाले लॉसेस के बारे में बात करेंगे। लेकिन फिलहाल आज की वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। मिलते हैं हमारे अगली वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए। Till then and good bye.